सो गाइज अगर आपने yes securities में अपना डीमैट अकाउंट ओपन किया है और वो डीमैट अकाउंट आप क्लोज करना चाहते हो तो आज हम पूरी स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे किस तरह से आप अपना येस बैंक का डीमैट अकाउंट क्लोज कर सकते हैं। गाइज क्लोज करना तो काफ़ी सिंपल है, बट उसके लिए काफ़ी टर्म्स एंड कंडीशन होती है, वो अगर आपके कंप्लीट नहीं हुई तो आपका डीमैट अकाउंट हर बार रिजेक्ट होगा। तो रिजेक्ट ना हो इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखो ताकि आपको अच्छे से पता चले ये डीमैट अकाउंट आखिर कैसे क्लोज किया जाता है। तो नमस्कार गाइज, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं TechNik. अगर आप गाइज चैनल पे पहली बार मुझे देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। गाइज यहाँ पर आपका yes securities demat account है वो आपने ओपन तो किया, बट उसके अंदर हर महीने पच्चीस rupees plus GST AMC charge लगता है, इसलिए आप वो क्लोज करना चाहते हो, ये मेरे को पता है। बट आपको क्या पता है कि इसके अंदर आपको क्लोज करने के लिए आपको ऑफलाइन जाना ज़रूरी होगा। ये क्यों जाना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि ऑनलाइन आप कर सकते हो बट ऑनलाइन थोड़ा सा प्रोसेस डिफिकल्ट होगा, बट मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि क्यों करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है अकाउंट क्लोजिंग की। देख सकते हो यहाँ पे मेरा अकाउंट ओपन है, यहाँ पर आपका जो भी ऑर्डर्स में होगा वो सारा क्लोज होना चाहिए। उसके बाद पोजीशन में जो भी आप ट्रेडिंग कर रहे होगे तो आपका होगा, अगर नहीं कर रहे होगे तो यहाँ पर आपका क्लोज होगा। तो पोजीशन में भी आपका जीरो होना चाहिए, तभी ये प्रोसेस आप आगे ट्राई करो। उसके बाद यहाँ पर आपका कोई भी होल्डिंग नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हो no holding at this moment, तो कोई भी होल्डिंग नहीं होनी चाहिए इस अकाउंट में, तभी आपका यहाँ पे प्रोसेस आगे कंप्लीट होगा। अगर आप ऐसे ही ट्राई करते हो तो आपका आगे जाके रिजेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर आपके अकाउंट में कोई भी वैल्यू नहीं होनी चाहिए, नील होना चाहिए, तभी प्रोसेस आगे बढ़ता है। तीसरी बात, यहाँ पर आपका कोई भी फंड होगा, देख सकते हो मैनेज फंड में आपको जाना है, कोई भी फंड माइनस या फिर प्लस नहीं होना चाहिए। प्लस क्यों होगा, अगर आपने शेयर्स आज बेच दिए तो दो दिन बाद यहाँ पे वो फंड आ जाएगा, तो वो आपको विड्रॉ कर लेना है। और माइनस क्यों होगा, आपका अगर एएमसी चार्ज लगा है तो आपको पेड करना रहेगा, तो यहाँ पर आपको ऐड फंड के ऊपर क्लिक करके पैसे ऐड करने होंगे, तभी आपका यहाँ पे जीरो होगा। और जीरो होने के तुरंत बाद आपको प्रोसेस स्टार्ट करना है। अब प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए ऑनलाइन भी आप कर सकते हो, बट वहाँ पे आपको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि यहाँ पे डीमैट अकाउंट ओपन होने के बाद इनका एक अकाउंट भी ओपन होता है। तो आपका ऐसा ना हो कि एक बार आप डीमैट अकाउंट क्लोज करने जा रहे हो सारे अकाउंट क्लोज हो जाए, ऐसा ना हो, इसलिए आपको ऑफलाइन ट्राई करना है, क्योंकि ऑफलाइन आपको मैन्युअली ऑप्शन मिलते हैं, आप जाके किसी से बात कर सकते हो कि यहाँ पर हमें सिर्फ ट्रेडिंग और डीमैट ये क्लोज करने हैं। उसके लिए आपको एक फॉर्म लगता है, वो मैं यहाँ पर आपको सर्च करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको सर्च करना है Yes bank demat account close. यहाँ पर आपको इस तरह से सर्च करना है, थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद देख सकते हो यहाँ पे नीचे एक वेबसाइट मिल रही है, Yes bank demat account secure and hassle free, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ये सिर्फ फॉर्म डाउनलोड करना है और आपको आगे क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर देख सकते हो ये एक क्वेश्चन मार्क है, जूम करके दिखाता हूँ, ये एक क्वेश्चन मार्क है, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो डाउनलोड फॉर्म्स लिखा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर हमें अपना अकाउंट क्लोजिंग का, यहाँ पे सारे अकाउंट क्लोजिंग का एक ही फॉर्म है, तो यहाँ पर इसीलिए मैं बोल रहा था कि आपको demat account and trading account he close करना है, तो ये मैनुअल प्रोसेस आप कर लो। देख सकते हो थोड़ा सा नीचे लेता हूँ तो यहाँ पर अकाउंट क्लोजर रिक्वेस्ट लिखा है, यहाँ पर जूम करके दिखाता हूँ, अकाउंट क्लोजर रिक्वेस्ट देख सकते हो, और यहाँ पे इंग्लिश लिखा है तो इस इंग्लिश वाले के ऊपर आपको क्लिक करना है, क्योंकि हिंदी में अगर आप फिल करते हो तो थोड़ी सा स्पेलिंग मिस्टेक आगे जाके वो करता है, जिसको आपने रिक्वेस्ट दिया है तो वो भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको फॉर्म डाउनलोड करना है इंग्लिश वाला। इंग्लिश में आपके स्पेलिंग आपके अच्छे से आप लिख सकते हो तो आपको आगे जाके रिजेक्शन के चांसेस कम हो जाएंगे। देख सकते हो यहाँ पर अकाउंट क्लोजिंग फॉर्म है और यहाँ पे बहुत सारे डिटेल्स है जो आपको आपके एप्लीकेशन में मिल जाएगी, जो क्लाइंट आईडी होगा और यहाँ पर डीपी आईडी होगा वो मिल जाएगा। अकाउंट का टाइप यहाँ पे आपको डाल देना है, डेट डाल देनी है, एप्लीकेंट का नाम डाल देना है और यहाँ पे रीज़न देख सकते हो। रीज़न आपको यहाँ से कोई भी एक चूज़ करना है या फिर आप मैनुअली अदर्स में भी डाल सकते हो कि फंड मेरे पास अवेलेबल नहीं है इसलिए मैं क्लोज कर रहा हूँ। बट ये सिर्फ आपको मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप फॉर्म फिल मत करो क्योंकि यहाँ पर येस बैंक के कई सारे प्रोडक्ट है, बैंक है, उसके बाद डीमैट अकाउंट है, उसके बाद क्रेडिट कार्ड है। तो यहाँ पर आपका कोई भी अगर दूसरा प्रोडक्ट होगा तो वो भी क्लोज हो सकता है। तो ये फॉर्म सिर्फ आपको मैं दिखा रहा हूँ, आप ये फॉर्म फिल मत करो। आप सिंपली डायरेक्टली जाओ आपके नियरेस्ट ब्रांच में, वहाँ पर आपको जाके सिर्फ बोलना है कि मुझे ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट दोनों क्लोज करना है। और वो क्लोज करते समय आपको जो मैंने पहले प्रोसेस बताया डीमैट अकाउंट का होल्डिंग और फंड दोनों जैसे मैंने बताया वैसे क्लियर होना चाहिए, तभी वो फॉर्म आपका फिल करके आप उनको दे दो। उसके बाद जब वो प्रोसेस करेगा, सिर्फ आपने फॉर्म दिया इसके बाद आपका क्लोज नहीं होगा। जब उसने प्रोसेस किया होगा आपको एक ईमेल आएगा कि प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, उसके बाद सात दिन आपको वेट करना है, तभी आपको एक ईमेल आएगा एनएसडीएल से कि आपका अकाउंट क्लोजिंग के लिए हमारे पास आया है और क्लोजिंग हो चुका है। अब गाइज यहाँ पर ये फॉर्म तो मैंने आपको दिखा दिया, आपको ऐसे ही फॉर्म मिल जाए ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता, क्योंकि आगे जाके वीडियो जैसे जैसा पुराना हो जाएगा, कंपनी का अगर फॉर्म अलग आता है, तो इसीलिए आपको सबसे पहले ब्रांच में जाना है येस बैंक के, और वहाँ पर आपको फॉर्म मिल जाएगा, वहीं से आपको फॉर्म फिल करना है। इसीलिए आपको बोल रहा था कि ये फॉर्म आप सिर्फ देखो और वहाँ पर जाके ट्राई करो। अगर आप ऑनलाइन क्लोज करने के लिए जाते हो तो कई सारे प्रोडक्ट आपके पास अगर हो गए जैसा कि क्रेडिट कार्ड या फिर बैंक, तो वो भी क्लोज हो सकते हैं। इसीलिए मैं बोल रहा था कि आप ऑफलाइन ट्राई करो। आई होप आपको सारा समझ आया होगा yes securities का डीमैट अकाउंट कैसे क्लोज करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है और इसी तरह के वीडियोज के लिए चैनल को गाइस सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।